अगर आप Germany में study visa प्याना चाहरे हैं तो ये वीडियो आपके लिए है इस वीडियो में हम student visa के complete process को 9 simple steps में देखेंगे आप bachelor के student हूँ या master के student इन steps को मैं इतने easy way में explain करूँगा कि एक 16 साल का बच्चा भी इसको easily समझ सकता है और implement करके Germany आ सकता है इस वीडियो में हम ये भी देखेंगे के जैमनी से पढ़ाई करने के असल में फाइदे क्या है आलसो इस वीडियो की description से आपको complete e-book for bachelor's और complete e-book for master's भी मिल जाएगी जो के आपके जैमनी के process को मजीद असान कर देगी चला हम basic से शुरू करते हैं और देखते हैं कि जैमनी में पढ़ाई करने के फाइदे क्या है तो जैसा कि आपको आल्रेडी पता होगा कि यहां पे free education होती है free education का बार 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 बता कि मैं आपके कान नहीं पकाना चाहता मगर बात सिर्फ इतनी सी है कि जैमन युनिवस्टीज के अंदर tuition fee नहीं होती यहां पे सारे students including international students free में education हासिल करते हैं और number two फाइदा यह है कि जैमनी के अंदर settlement easy है लाइक अगर हम दुबई या साओधी के अंदर अपनी सारी जिन्दगी भी लगा दें तो हमें passport नहीं मिलता और इसी तरह अगर हम European countries या और तरकी आफ़ता मुलकों की बात करें तो वहां पे PR और nationality बहुत अरसे के बाद मिलती है जबकि अगर हम जैमनी में देखें तो जैमनी में एक student जब अपनी तालीम मुकमल कर लेता है तो उसके दो साल जॉब करने के बाद वो PR के लिए अपलाए कर सकता है और इसी तरह आप new rules के मताबिक जो है पांच साल का legal stay के बाद आपको nationality मिल सकती है तो overall बाकी countries की नस्बत यहां पे settlement easy है आपको PR नशनलिटी जल्दी मिलती है और तीसरा फाइदा जो के मुझे personally पसंद है वो यह के यहां पे अमन है crime rate बहुत कम है तो यहां पे सकून है जिस तरह आप देख सकते हैं कि मैं third world country से उठके यहां एक public place पे आप से बात कर रहा हूँ मेरा mobile सामने पड़ा है और यहां से कोई भी गुजरता हुआ बंदा उठा के कभी नहीं लेके जाएगा I love this place क्यूंकि it's quite peaceful और rule of law यहां सबसे उपर है और number four फाइदा यहां कि students अपने expenses खुद बेयर कर सकते हैं education तो already free है लेकिन रहने के लिए जो है वो पैसे चाहिए होते हैं तो वो students part time job कर सकते हैं एक student minimum wage पे 900 से 1000 euro कमा लेता है जबके उसके 600 से 700 euro खर्चा हो जाता है तो थोड़े से पैसे बच भी जाते हैं लेकिन mainly यहां कि अपने expenses खुद बेयर करता है student और finally fifth फाइदा जो मुझे भी पसंद है वो है quality of life देखें student की जिंदगी वैसे तो हर जगा मुश्किल होती है लेकिन अगर हम Germany को compare करें Canada, Australia या फिर UK से तो यहां पर उसकी नस्बत जिंदगी थोड़ी सी असान है लाइक उन country में आप 10 से 12 घंटे रुजाना काम करते हो क्यूंकि आपको fee देनी होती है university की जबके Germany में अगर हफते में आप सिर्फ 20 घंटे भी काम करें तो आपके living expenses उसे पूरे हो जाते है university में हमें fee देनी नहीं होती तो peace of mind काइम रहता है तो थोड़ी सी quality of life होती है चले फाइदे दो बहुत हो गए अब यह देख लेते हैं कि Germany का complete process क्या है तो nine steps में से जो पहला step है वो है check your eligibility तो इस step के अंदर हम यह चेक करते हैं कि क्या हम Germany में पढ़ने के एहल भी हैं या नहीं तो इसके अंदर अगर आपने FSE की हो या DAE किया हुआ हो तो आप direct bachelor's के लिए नहीं आ सकते हैं आपको दोस्ट मेस्टर्स पाकिस्तानी उनिवस्टी में पढ़ने होते हैं या फिर श्टूडियन को लीग वाला रास्ता इक्तियार करना होता है इसी तरह अगर आपने B.Sc. या A.D.P. किया हुआ हो तो आप master's में दाखला नहीं ले सकते हैं लेकिन bachelor's के लिए अपलाए कर सकते हैं और अगर आपके पास 16 साल की education हो या फिर 18 साल की भी education हो तो फिर आप master's के लिए अपलाए कर सकते हैं तो पहले step में आपने अपना देखना है कि आप qualified हैं या नहीं तो अगर आपके पास 16 साल की education हो तो master's के लिए और 13 साल की education हो तो बैचलर's के लिए अपलाए कर सकते हैं चले हैं फर्स step के बाद hopefully आप इलीजी बलोंगे तो उसके बाद आता है हमारा step 2 step 2 के अंदर हम universities find करेंगे और उनको short list करेंगे तो universities find करने के basically दो तरीके हैं एक old way और एक new way old way की बात करें तो आपने दाद international की website पे जाना है और वहाँ पे अपना course type करना है course type करने के बाद आपको काफी सारे similar courses नजर आ जाएंगे वैसे तो ये तरीका ठीक है लेकिन इनका search engine कोई बहुत अच्छा नहीं है जब आप अपना course लिखेंगे तो काफी सारे आपको irrelevant result भी देखने को मिलेंगे तो उसके लिए मैं लाया हूँ new way तो new way ये field वाले use कर सकते हैं इन सारी fields के जो सारे English start courses हैं उनको मैंने अपनी e-book के अंदर include कर दिया है आप e-book को download करेंगे और उसमें से आपको complete list मिल जाएगी तो फिर आपको दाद पर जाने की ज़रुवत नहीं है बलके आपको दाद website के direct links मिल जाएंगे और एक single जगा पे मिल जाएंगे खेर आप old way यूज़ करें या new way लिंक आपको दाद का ही मिलेगा तो आप दाद की website पर जाएंगे और वहाँ पर requirements tab के अंदर जाएंगे requirements tab के अंदर आप थोड़ी सी requirements पढ़ेंगे और थोड़ा सा नीचे देखेंगे तो वहाँ पर आपको language requirements मिल जाएंगी आइल्ड 6 चाहिए 6.5 चाहिए या 7 चाहिए और इसी तरह आपको यह भी अंदाजा हो जाएगा कि कितनी यूनिवर्स्टी इंग्लिश प्रोफिशन्सी साइटिफ केड़ पर दाखला दे रही हैं तो अकर जैनरली मैं आपको बता हूँ तो तकरीब 80-90% यूनिवर्स्टी जो है वो आइल्स या टोफल अक्सेप्ट करती हैं और जो 10-15 यूनिवर्स्ट परसेंट वाकी यूनिवर्स्टी जो आपकी करने की तो यह हमाना स्टेप 3 था जिसके अंदर हम लेंगविज रीकॉर्मेंट को कम्पिलीट करेंगे और उसके बाद हमनेक्स स्टेप पे जाएंगे और हमारा जो नेच्स स्टेप है वह अपने डाकुमेंट्स प्रिपेयर करने का तो जैमन यूनिवर्स्टी में अपला कर रहे हैं तो क्या इंट्रस्ट है आपका कॉर्स का तो इसके रिकमेंडेशन लेडर और मोटिवेशनल लेडर के सेंपल्स आप इबुक से देख सकते हैं इसके लावा आपकी जो अचीवमेंट्स हो यह सैटिफिकेशन वह भी आप अपने क्अश्यूप की यह कॉश्यूर्णाइस हो तो वह भी लगा सकते हैँ इसके लावा ईसे टियस की रिकॉर्मेंट होती हैं क्श्ज्यूर्मेंट्स को भी मैं 설के formally तो यह गैस ती क्या है क्उश्यूपक मॉ क्धान तो यहां मैं नहीं बता सकता तो इस सेमिंद को आपक के apply कर सकते हैं तो जब आप अपलाए कर दें तो फिर आप इनको एटेस्टेशन की तरफ भी जा सकते हैं क्योंकि जब आप इंटर्वियू के ले जाएंगे तो फिर आपके एजुकेशनल डाकॉमेंट्स जो हैं वो जरूर अटेस्ट होने चाहिए अटेस्टेशन की पूरी कर teus Keep के झाहिए चाहिए तो आप देख सकते हैं और आप हम नेक्स टäप पे चलते हैं और इसके बादा है हमारा स्टेप इस नंस पाइव जिसके अंदर हमने अप्लाई करने के तीन तरी ढर लाइन तरीक फिर्फा प्र पर प्लाइए करते हैं तो जैमन युनिवस्टी ने अपने अप्लिकेशन पोर्टल दिया होता है और वो कहते हैं कि आप सिंपली हमारे पोर्टल पर सब्मिट कर दें अप्लिकेशन और हम इवाल्वेट करके आपको बता देंगे रिजल्ट फिर आता है दूसरा तरीका दूस अब की प्रिकेशन आपके उनियिश्टी एक अंदर देखता है अगर इनीवासिट टरिकार पर पूरा उतरते हैं तो फिर आपकी एप्लिकेशन युनिवस्टी स्ट आगे अजियर्षी को सब्समार करकि देते हैं तो को हमें एक शाहिए और हूज आको मिया था दें लें वो वीपीडी डाकुमेंट जब आपके पास आजाए तो फिर आप हमारे ही एप्लिकेशन पोर्टल पे अपलाए करेंगे मगर हमें कैसे पता चलेगा कि इन तीन तरीकों में से कौन सा तरीका अख्तियार करना है तो देखे हमने स्टेप टू के अंदर जो यूनिवस्ट तरीके के साथ अप्लिकेशन अक्सेप्ट करते हैं तो आपने वहां पर देखना है और फिर उसी तरीके से अपलाए करना है अच्छा एक बात इंपोर्टन के यह जो अपलाए हो रहा है यह सारा ओनलाइन ही अपलाए हो रहा है जमनी की तकरीब नवे परसंट वो कहती हैं कि हमें फिजिकल डाकॉमेंट भी भेजो तो आपने फिर अपने डाकॉमेंट की कोपीज कराना है नोटरी पबलिक से टेस्ट करवाना है और फिर उनको पाकिस्तान पोस्ट से टी सी से या डिह एचल से उनको जैमनी के अंदर भेज देना है बट मुस्टली उन लेटर आएं, multiple admissions letter आने के फायदे होते हैं, like choice बन जाती है कि आप इस university के अंदर जाएं या इस university के अंदर जाएं, इसी तरह जो है कुछ universities deferment allow कर जाएं, इसी तरह जो होता है कि उस semester में अगर आप जोईन नहीं कर सकते due to any reason या appointment की reason तो फिर आप next semester के अंदर join कर लें, तो के अंदर है, तो जाहरी तोर पे बड़े शहरों के अंदर ज्यादा opportunities होती हैं, बेहतर location पे, बेहतर location की वज़ए से युनिवस्टी सेलेक्ट की जा सकती है, और second चीज, second चीज आप job situation भी देख सकते हैं, कि वो युनिवस्टी किसी industrial area के अंदर है, या वहां पे job situation कैसी है, या आपकी field से related वहां पे job situation कैसी है, तो second ये factor हो सकता है, third factor जो है आपका interest, of course, इसको पहले पे भी आप रख सकते हैं, interest भी आपने देखना है कि कौन सा course, easy है, या किस course में आपका ज्यादा interest है, क्योंकि डिगरी भी निकालनी है, तो वो वाला factor भी आप देख सकते हैं, और दूसरे से आगे बढ़ने की, तो ranking तकरीब बन educational level सेम ही होता है, यूनिवस्टी के अंदर, थोड़ा बहुत फर्क होता है, बट ranking को भी आप consider कर सकते हैं, तो इन factors की base पे आप अपनी university final करेंगे, और उस university के अंदर enrollment की request दे देंगे, तो university आपको enroll कर लेगी, और आप German university के enrolled student बन जाएंगे, तो इसके बाद हमारे पास आता है next step, जिसके अंदर हम embassy के अंदर appointment book करेंगे, अगर आप ये वीडियो पाकिस्तान से बाहर देख रहे हैं, तो आप अपनी respective German embassy के web pages पे जाएंगे, और वहाँ चेक करेंगे, कि appointment का वेटिंग टाइम क्या है, और फिर उसी appointment book कर सकते हैं, अगर आप पंजाब या KPK से हैं, तो फिर आपकी appointment जो है, वो इसलामबाद embassy की through होगी, जो के situation अच्छी नहीं है, वहाँ appointment की, तो सीन ये होता है, कि इसलामबाद embassy दो तीन semester से एक खास दिन अपनी appointment open करती है next semester के लिए, और उस दिन जो बंदा, जो student पहले 10 से 15 minute के अंदर अपनी appointment book कर लेता है, उसकी appointment आइस्ता आइस्ता आजाती है, लेकिन जो देर से बुक करते हैं, 20 minute, 40 minute, 50 minute बाद तो फिर उनकी appointment नहीं आती है, क्योंकि क्यों ही इतनी लंबी हो चुकी होती है, तो फिर embassy semester के आखर में appointment कैंसल कर देती है, और फिर appointment open करती है, अ appointment हो, तब आपके पास admission letter होना चाहिए, बाकि आप इसको किसी भी step पे कर सकते हैं, और अभी जो आप जिस करण टाइम पे मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, अभी next time जो इसलामबाद embassy open करने जा रही है, तो वो hopefully मई के अंदर होगी, तो आप embassy के pages पे जो है, वो नजर रखे और देखेंगे के appointment कब open हो रही है, और फिर उस दिन जल्दी से book कर लेंगे, अगर आपके पास admission letter आने की उमीद है तो, और इसके बाद आता है हमारे पास step 8, step 8 के अंदर हमने visa requirements को पूरा करना है, basic appointment आपने book कर ली, लेकिन अब उसकी जो requirements हैं, जिस दिन आप जाएंगे, वो सारी requirements पूरी करके आप जाएंगे, तो वो आपने पूरी करनी है, उसके अंदर जो main तो दो ही requirements है, एक आपके पास admission letter होना चाहिए, और दूसरा आपके पास block account होना चाहिए, बाकी भी सारी requirements हैं, जो मैंने इस वीडियो में सारी explain की हुई है, बड़ ये दो major हैं, एक आ तो तीन हफते पहले आप अगर block account ओपन करते हैं और उसके अंदर पैसे डलवा देते हैं, तो would be nice, और बेहतरीन चीज़ी है कि आपकी interview से हफता दो पहले, हफता दो पहले आपके पास पैसे पहुंच जाने चाहिए, और block account confirmation आ जानी चाहिए, तो इससे आप सारी दूसरी requirements भी पूरी कर लेते हैं, और block account भी पूरा कर लेते हैं, और इन सारी चीज़ों के साथ आप interview देने के लिए चले जाते हैं, जो कि है हमारा step 9, और finally हमारे पास आता है step 9, जिसके अंदर हम अपने visa interview की तयारी करेंगे, अगर आप पाकिस्तान से बाहर इंबैसी में apply करें, तो आप interview देने के लिए वहाँ पे जाते हैं, तो interview को इतना मुश्किल नहीं होता, visa ratio भी अच्छी होती है, लेकिन आपको फिर भी तियार करना है, आप से सवाल वो पूछते हैं, क्यों जमनी जा रहे हैं, कोर्स क्यों ले रहे हैं, और क्या आप future देखते हैं, वापस आएंग आप जो है, वो आपको वीजा मिल जाएगा, वीजा जो मिलने की टाइम है, वो तकरीबन चार से छे हफते प्रोसेसिंग टाइम है, उसके बाद आपको वीजा आता है, तो जो चार से छे हफते हैं, वो बड़े मुश्किल गुजरते हैं, क्योंकि हमें decision चाहिए होता है, क् नहीं मिलेगा, लेक हमेना आप अपनी shopping shop capitalism कर सकते हैं, आप ticket sticker book कर सकते हैं, और फिर आप Germanी आ सकते हैं, तो यह सारे step थे, जो कि आपको one by one लेने हैं, और फिर इससे आप यह सारे implement करके, Germany आ सकते हैं, और अगर आप अभी तक भी यह वीडियो देख रहे हैं, तो काफी lumpी तो वीडियो मैंने आपके लिए ही बनाई थी और डिस्क्रिप्शन के अंदर इबुक्स भी दी हुई है बैचलर्स के लिए भी और मास्टर्स के लिए भी तो उस पर मैंने काफी घंटे लगा के पूरी डीटेल में यह प्रॉसस समझाया हुआ है जो हमने यहां बात की और इ सारे प्रॉसस को कर सकते हैं और जैमनी आ सकते हैं थैंक यू